आज की जो हमारी classes होने वाली हैं, इससे पहले हम लोगों ने बिहार के मौसम बगरा पर प्रसंद्रों बनते हैं, उसको हम लोगों ने देखा था, अब बिहार की इस परकार से आपदा से घ्रसी थे और बिहार में किसकी आपदा का परकूप आपको देखने को मिलता है, उसमे तो किसी भी छित्र की मिट्टी के निधारन में उच छित्र में पाई जाने में चट्टानों की अहम भूमिता होते हैं, आप लोग जासा की जानते हैं, साथ ही वहां की जलवायू, आदर्ता, तापमान, फ्राकितिक बनश्वती, असलाकृती, मानवी हैं से थेप, आदी का परिवाते हैं, साथ में पाई जाने वाली चट्टान, यह भी परमुक भूमिता निधारन में अगर बात करेंगें, सबसे अधिक बनश्वती हैं, तो अधार्भूत चट्टान, और जलवायू, परिवाते हैं, बात करेंगे, बिहार के पच्मी भाग में सिवाली करम की पहारी भाग है, जहां मूतन काल की चट्टाने पाई जाती है, बालू पत्था, क्वाटजाइट, गोलासमा आदी पाई जाती है, यहां बनश्वती के अप्सेश्वत अथा प्रदाव चट्टानों के अंसे निर् पहारी भाग में, बिहार का दच्छिनी पहारी भाग में अस्था लेडूप, दच्छिन के पठारी भाग में जो छोटा नाकूर पठार का उतरी विस्तार भाग है, बिहार का दच्छिन का जो पहारी भाग है, वो छोटा नाकूर पठार का ही मतलब क्या है, उसी का उतरी प्रावार काल की चटानों से प्रभावित मिटिया भी आपको देखने के मिलते हैं गया के पहारी भाग में आर्कियन एवं धरवार काल की चटाने से प्रभावित मिटिया पाई जाते हैं राजगीर क्यूल नवादा बाता की पहारियों में सेल आगने तथा क्वाटजाई चेटाने से प्रभावित मिटिया आपको लेखने को प्रभावित मिटिया प्रश्ट आपको मिलता है बरसा अद्रता एवं तापमान के बित्रन ने यहां के मिटियों के गुनों को मतलब क्या किया है निधारित किया है ठीक है मिटियों के बिहार आपको कौं सा मिटिय मिलेगा लाल मिटिय मिलेगा ठीक है दिर्मान पर की दिया कि दिश्टि से बिहार में मुक्याता दो परकार की मिटिया यहां अवसिष्ट की मिट्टी या दुजरा जो है प्रवाही या फिर जलोड मिट्टी जो कि नदियों के दोरा मुक्यता लाई जाती है ठीक है अवसिष्ट मिट्टी का निर्मान अस्थानिय चटानोस होता है कैसे होता है इसका निर्मान की बात करेंगे तो अस्थानिय चटानोस तो अस्ठानिय चत्तानों से इसका निर्वान आपको देखने को मिलता, ठीक है? अब बात करें के जलोड मिट्डी का निर्वान कैसे होता है? नदियों के दौरा बहा कर लाए गई अब सादो से इसका निर्वान होता है, ठीक है? बिहार सरकाने ऐ क्रीशियन उसंधान विभा पहला मिर्दा को है तो गंगा के उत्री मैदान का मिर्दा, दूसरा जो है गंगा के दशनी मैदान की मिर्दा, तीसरा जो है दशनी पठार की मिर्दा, ठीक है तो बिहार में कितने परकार के तीन परकार के आपको मिर्दा, आपको देखने के मिलते हैं मुखे रूप से, तीन विभाजित किया तिन फरकार का मिर्दा नहीं है तिन भागों में विभाजित किया गया है पहला जो गंगा के उतरी मैदान का मिर्दा अब देखें कि गंगा के उत्तरी मैदान की मिर्दा में क्या खासियत है, क्या चीज आपको देखने को मिलता है। क्याकि उनकी निर्मान परकिया त निर्मित हिमाले के पहारी से जानेए जड़ आपकी साउंड नहीं आ रही है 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 अब आपके पर दोड ने के बाद इंटरनेट का अपनेटसर्टंट अपने हो जाता है अब मैं क्या बता रहा था घंगा के उतरी मैधान की विर्दा जो रहा है तो उत्तर विहार की मिट्टी की बाद करेंगे बदच साउंड मिट्टि है उसके तुनला में कुछ भीन देखने की मिलती है। जलोड मैडान में मिठ्टी निर्वान के आप साधी पडात, पूर में कोशी तथा महानन्दा, मद्धे भाग में अब धारा नदी तन्त, पच्छिम भाग में गंड़, भुधी गंड़, घाग राता था, इनकी सहायक नदियों के निच्छे के रुप में पराप्ट होते हैं तो गंगा नदी के उत्तर में जलोड मैडान का जो मिठ्टी के निर्वान है, उसमें अप साधी पडात, पूर में कोशी नदी हो गया, तो पूर में आपको कोशी नदी आपको ध्यान रखेगा और साथ में कोर महानन्दा नदी, ठीक है, मद्धे भाग में आप धारा नद अप्सिष्ट मिट्टी तराई मिट्टी नब दिर्मित जलोड मिट्टी और साथ में कौन सा दोमत मिट्टी तिक है अब देखें अफ्सिष्ट मिट्टी का क्या होती है तो अफ्सिष्ट मिट्टी की बात करेंगे तो बिहार के उत्री पच्मी भाग खास के पच्मी चंपारन के उत्री पच्मी पहारी भाग में ये मिट्टी पाई जाती है तो मुख्यर उपसे पच्मी चंपारन का जो भाग यहां पर आपको को मिठी कर चाएगा तो दियान रखेगा चाफ baby पदाप ओ कि आपको पदाथ हो कि आपको पर दह समीती दहां तरह के लिए नुपोल है? तो अफसीष मिठी की बात करेंगे तो धान तरह कि लिए नुपोल है मिट्टी के टाइप से काप ठीक है धान रखेंगे तो यहां पर मतलब क्या है कि मिट्टी में काप तथा जविक पर आपकी परहंता होते हैं यहां धान तथा गन्ना के लिए अनुकूल छेटर जो है सो आपको मिलें इसलिए पच्मी चंपारं की बात करेंगे उतरी पच्मी भाग का जो हिस्सा पाच्मी चंपार बेतिया वाला हिस्सा जो वहां पर क्या मिलेगा तो गन्ना की खेती कुछ से खुम होती है और सबसे ज़्यादा होती है अब आता है तराई मिट्टी ठीक है तराई की मिट्टी की बात करेंगे तो तराई मिट्टी के निरन हिमाले के नदियों के दौरा लाएगे अब साथ याथि तलहती पडातों के एकत्री करण के अब साधन से होता है इस परकार के मिट्टी नेपाल की सीमा के साथ-साथ पुरुब में किसन जन से लेकर उत्तर में चंपारंग की पहारियों तक साथ से आठ किलोमेटर चौरी पट्टी में ठीक है तो ध्यार में आपको रखना यह जो तराई की जो मिट्टी जो है ठीक है तराई की जो मिट्टी जो है सो मतलब कहां पर आपको देखने को तराई मिट्टी के नेरवन हिमाले ठीक हिमाले ते नदियों के दौरा लाएगे अब साथ तलहती पडातों के एकत्री करण तो तराई के मिट्टी का रंग की बात करेंगा, तो तराई के मिट्टी का रंग की बात करेंगा, तो तराई के मिट्टी का रंग की बात करेंगा, तो तराई के मिट्टी का रंग की बात करेंगा, तो तराई के मिट्टी का रंग की बात करेंगा, तो तराई के मिट्टी का र होता है थीचैसा होता विवन कितना होता पीला यह षब बार्न देखने को मिलता है अब बात करें मिट्टी रहने से, ठीक है, मरुगा, कुल्थी, सकरकंद, और हर आदी के उत्तावन होता है, ठीक है, धान की दो फसले, भादाई तथा अगहनी उगाई जाती है, ठीक है, यह बहुत इंपोर्टेंट है, जामे सिधा सिधा पस्ति पुछा, तो भादाई और अगहनी किसकी कि किसम है, तो ध्यान रखेगा, भादाई की बात करेंगे, या फिर अगहनी की बात करेंगे, तो इसकी किसम है, तो भादाई तो था अगहनी की बात करेंगे, धान की किसम है, ठीक है, ठीक है, किस परकार के मिट्टी में होती है, तो ध्यान रखेगा, तराई की मिट्टी में होती है ठीक है नेपाल के साथ जो सिमा बनाने वाली जिला जो वहां पर मिट्टी आपको मुखे रुप से देखने को मिलता है ठीक है उसके बारे मैं बात करूँ तो इसमें एक चाज और भी ध्यान में रखना से इस मिट्टी का रंग कैसा होता है भूरा भूरा एवाम अलका पिला होता है ठीक है यह भी आपको ध्यान में रखना है अब आते नब निर्मित जलोड इसको भांगर के नाम से जानते है ठीक है नब निर्मित जलोड मिट्टी जो हता यह भांगर के नाम से आपको जाना जाता है जलोड का ही मिट्टी का एक टाइप से ठीक है तराई के जालोड खादर होता है अच्छा यहां पर गालत दिया तिक ए डाउट कुल है ठीक है चलिए तराइक दाचिन में नबीन जोलड मिट्टी का छेर परादा मोता जिसे खादर कहते हैं इस मिठ्टी के इचे तो उत्तर बीहर में बाध का मैदानी भागते हैं बाध का पानी के फेलाप से भूमी को मतनब कहार है उर्बरा सक्ति मिलती है जिसका रंग गाधा भूरा एबम काला होता है इस तरफ आ के मिठ्टी गंड़ा, बुधी गंड़ा, नदी सब्तीं पांष्या में नडी में मुखेता है। इस परकार के मिट्टी आपको कहां पर मिलेगा, सारन में, पुर्वी चंपारन में, मुझपरपुर में, शीवहर में, मधुमानी में, दर्भांगा में, शमस्तिपुर में, खगरिया में, शहरसा में, मध्यपुरा आधी जीलों मिलेगे, इस परकार के मिट्टी में क्या होग है और संदीचुक्वा रिष्टति हैं लिए जो पेज़ेटा है। सबैसाली जिला की बैसाली भी जो टम-बाकू की इती होती है तो किस परकार के मिट्टी के लिए पधानता हो आप तो डोमट मिट्टी कों से मिट्टी तो डोमट मिट्टी ध्यान में इसको रखना है कौन से मिट्टी है तो डोमट मिट्टी ठीक है बात करेंगे यहां पर क्या मिलेगा मुझापर्पु में लिची के बगान का च् ठीक है बागानी खेती करने के लिए वागवानी या फे बागानी कहले जिए उसके लिए कौन सा है कौन सा मिट्टी है कौन सा मिट्टी है डोमट मिट्टी है ठीक है ध्यान में रखेंगे और बात करेंगे कोशी तथा महंदना नदियों के घाटी के छेत्रों में भी डोमट म मादान की मृढधा की बात करेंगे तो उसके क्या प्रस्ण है व भी हम लोग देखते हैं ठीक है तृ गघ Pendert स्थिंग के पस्क्राइब दिखा है और की मादान की मिरदा ऑर दथनी पठार की मिरदा के बारे में हम उसमें सब यह हम लोगों ने क्या देखे गंगा के उत्री मैदान की मृत्व हम लोगों ने पर थे इसमें अफसिष मृत्व हम लोगों ने पर fishermen, जैविक प्रत्व की सौरी, अफसिष के बाद राई था, तराई के बाद क्या था तो नब दिर्विप जलोट था इसके बाद हम लोग जो थे सब लोग हम लोग परहेंगे डोमट मिटी पहली हम लोगों ने अब हम लोग चलेंगे कहां पर चलेंगे तो हम लोग चलेंगे गंगा के दचनी मैदान की मेदा ठीक है तो दचनी बिहार की मिट गया उत्त निरा नदियों की भूमिका होती है प्रांटु दच्छिन विहार की मिटियों की निर्वान में छोटा नाक्पुर पठार ठीक है जबकि मैदानी भाग में मिटियों में चुना कंकर भी अधिक रूप से आपको देखने को मिलता है अब दच्छिन विहार के जो मिटि जो है दच्छिन विहार के मैदान के मिटियों के चार भागों में हम विभाजित कर सकते हैं पहला जो है कगारी मिटि है दुसरा की बात करेंगे काल मिटि है तिसरा जो है पूरानी जलोर मिटि है दच्छिन विहार में पूरानी जलोर मिट ठीक है साथ में आपको क्या मिलेगा आप सिश मिट्टी आपको देखने को मिलेगा ठीक है अब देखेंगे सबसे पहले हम पढ़ेंगे कागारी मिट्टी क्या होता है तो गंगा सोन एवं तथा सहायक नदियों के मार्ग परिवर्टन से मिट्टिया कुछ धीन हो जाती है खा सब्जी के लिए अनुपूर होती है मुख्य तक का गारी चेतर की बात करेंगे तो यहां पर दो नदी का पहुद अधिक भूमिका आपको देखने को मिलता है कौन नदी है तो ध्यान रखेंगा सोन और पुन-पुन कोन सी नदी है टाल चेतर की जो मिट्टी जो होती है तो इस चेतर की मिट्टी की बात करेंगे तो हल्के लाल रंकी होती है तो पुरुवी पटना से लेकर मुंगेर तक ताल की चेतर में मिलती है जन्लोम तथा केवाल है तो इस चेतर की मिट्टी जो है से दक्षिन भिहार के मिट्टी यह भी आपको ध्यान में रखना है अब आते हैं पुरानी जलोड मिटी या फिर करेल या कैवाल के भी नाम से जानते है ठीक है इस परकार के मिटी दक्षिन विहार के उन भावों में पाए जाते हैं जहां बाड का पानी नहीं पहुंचता तो पुरानी जलोड मिटी या फिर करेल या कैवाल किसको बोलते हैं तो दक्षिन विहार में आपको मिटी मिलती है रीजन क्या होँआ पर मिलनेगा कि वहाँ पर बाड का पानी क्या होता है नहीं पहुंच पाता है इसलिए ये मिटी आपको देखने को मिलती है कहां पर दक्षिन बिहार में मिलेगी क्यों मिलेगी कि तुहां पर बाट का पानी नहीं पहुँच बाता है ठ्यार बेर रखेंगे ठीक है ये एक भारी मिटी है जिसमें आपकी बहुलता पाते है ये मिटी रोहतास से लेकर गया और अंगा बाद पटना जहाना बाद मुंगेर होता हुआ भागल पुर तक आपको देखने इस मिलता है करेल मिटी चारिये तो था कैवाल मिटी चारिये जहारी होती है ज्योंसे द्श्चन बिहार की इसा होता है तो कैवाल मिटी का होता है चारिये में क्या होता है तो थ्यान में रखना है ठीक है और ये पुरानी जलोड मिट्टी ये पिक करेल या भी केवाल मिट्टी आपको कहां पे मिलेगी तो मतलब दक्षिन विहार में मिलेगी अम मिलने का रीजन क्या है? तो मिलने का रिजन सिंपल है कि क्या नहीं पहुंच पाती है तो आपे बाड का पानी नहीं पहुंच पाता है ठीक है अब आते अब सिस्ट मिट्टी ठीक है इस परकार के मिट्टी दक्षिन विहार के दक्षिनी भाग खास करके छोटा नकपूर के पठार से छटे पहारी भा बालु के कन पाया जाते हैं इस तरह के मिट्टी के च्छत में अभीकास अधिक हुआ है अब आते हैं जो की तीसरा बाला था वो परहेंगा उसके वर I think MCTU आ जाना चाहिए तो यहां फे दशनी पठार की मिर्दा हम लोग परहेंगे इसमें क्या है देखते हैं तो दशनी पठार की मिर्दा की बात करेंगे तो दशनी बिहार के संकिन पठारी भागों में जो अफ्सिष्ट मिट्टी मिलती है इसका रंग मुखेतर रुप से लाल बंपिला है जैसा है तो दशनी बिहार के संकिन पठारी भागों में जो अफ्सिष्ट अगर दुसरा की बात करें लाल और पिले दोनों परकार के मिट्डि है तो द्थनी पतार की मिंजिदा को हम लोग दोवागों बिवाज जिती है, तो लाल है या तो पिला है तो एक में अगूऊ अपय का क्वाज जकर निर्मान अधिक बरसा के चेतर नौह ज़ना के कारण इसमें लोहे की माता अधिक तका जिवास में कम मिलता है, मुंगेर के खरकपुर के पहारी छेत्र में, गाया, नवादा, सहफुरा, बाका, जमुई तथा भागलपुर जीलों पाए जाती है, इस मिट्टी में मोटे अनाजो की खेती की जाती है, लाल मिट्टी जो है, विहार के लिए इंपोटेंट ही है, ध्यान रखेंगे, कहां पर मिलती है, तो बहुत सारे जिला है, उतना आपको ध्यान पर नहीं दखना है, बिहार के, ये मिट्टी बिहार के तक्सिल सिमांदर्था पहारी छेत्र में आपको मिलता है, ठीक है, बाकि जो जिला का नाम छोड़ी है, पटने मुंगेर से खगरफूर के पहारी के छेतर में आपको दिख जाएगा, नावादा में भी गया में ही है, सम जगें मिलेगा, लेकि लाल मिटी की बास के मोटे अनास के लोगते होगी है, अब आते लाल तथा पीली मिटी है, इस मिटी में लौतत की पढ़ांता के क कि कौमा नहीं उपर बालेगा, पिलापन के लिए कुछ लाल रंग के मिटी में जल संगरहन करने की छम्टा कम होते है, तो उपर में लाल में के वल मोटा था या पर का दलहन आ तिलहन भी इसमें सामील है, अब देखेंगे इस सारे समस्त्ता, इन सारे चीजतों की बिहार में मिर्दा से सम्दित कुछ समस्या है। बिहार का लगवाथ 30-35 भूमी समस्था क्या है गराश के इस ती खराब है ठीक है पहारी तथा पठारी भागव में अब छरन का मुख्य कारण कटबन कटाब तथा नदियों का मार्ग परिवर्टन से है इस समस्था के लिए कोशी नदी की बात करें को ख्यात है मार्ग परिवर्टन के लिए कोशी नदी की खुख्यात है ठीक है मार्ग परिवर्टन के लिए बारबार रस्ता चेंज कर देती है इसके बज़ के आखता बाढ़ भी आता है कैमूर कया नवादा मुंगेर जमुई बाका आदी जीनों में पहारी भागों मिट्टी अफ्षरन की समस्था यहां अफ्षरन नदीयों के कारण ही आपको देखने को मिलता है बिहार में मिट्टी छरन चादरी कटाब नलिका कटाब और मिट्टी कटाब के रूपे में किर्यासील है चादरी कटाब और नालिकी कटाब उन शेतों में अधीक पाया जाता है जहां बरसा अधीक होती है तो चादरी कटाप और नालका कटाप तिन शेटर में होता है उन शेटर में होता है जहां पर बरसा क्या होती है अत्य धीक होती है जिसके बरस क्या होता है बनस्पतियों क्या होता है अभाव होता है अज़र बनस्पतिय का अभाव होगा तो मिट्टी को फकर नहीं पाएगा तो जाहिसी बाद है मिट्टी का क्या होगा चरन होगा फाल सब उप जाओ भूमी बंजर में बदलती जा रही ठीक है बिहार की बारते बिहार में 431.7 दो लगए 4.6% हेक्टेर भूमी के हैं बंजर अबाओ अक्रिस से है इसलिए बिहार सरकार ने जमीन में अंतर नहीं क्रिसी को बढ़ावा दिया ठीक है अभी जो आपको चौथा क्रिसी रोड में पाया जिसका समयकाल कब से कब है चौथा क्रिसी रोड में अपना चौभी सर्था नहीं परे ठीक है एक लाग 17,000 करो रूपया इसमें था इसका रखा गया था ठीक है बिहार में सरवादी बनजर की इससे की बाट टोटल कितना है? उसके बत्वादिक बात करेंगे है सबसे बहनगे बसे जर्था नहीं में पैड ठीक है और इतना ही मात हुए ठीक है? तोटल कितना है तो 4.6 तोटल लेंड का 4.6 चाहर दोसों में 6.6 अपको देखने को मिर्दा सनक्षन के उपाई के है तो बेसी कोचन आपनों को पता ही होगा ठीक है सबसे परती भूमी पर घास में पेर लगा कर मिर्दा के कहता आपको रूका जा सकते है परवटिय धालों पर बिच्छा रोपन किया जा सकता है परी रेखिए जुटाईत है तो मिट्टी के किसी परती बेबल दिया जा सकता है परवटिय धालों पर सीटी नुमा खेत बनाकर किसी किया जा सकता है पता ही आपको ठीक है उसके बात करेंगे तो तिर्व धलान पर अब रोधक बांट का अब बढ़ाबा दिया सकता है, बाता आंधी तुप्ःन को बहुत हाकता है, रोका जा सकता है, उससे वे मिट्टी का क्या होथा? चरन होता है. अब हम आते हैं मिट्टी, काहां पर कौन सा मिट्टी पाया जाता है, उसमें हम पर देखेंगे. तो सबसे पहले हमें और तराइबालине मिटी की बात के इसमें क्या होता है? रेत एबम कनकर इक्थ होता है . भूरा एबम हलका पीला रंग होता है कहाँ पर मीलेगा ? तो चमपारन के सब्सक्र बो की लिए तो धान के लिए परसंची लोगे होता है बाल सुन्दी मिट्टी की बाद या फिर डोमट मिट्टी कहते है बाल सुन्दी इसमें के चुना एवं छार इप्थ होता है गहरा भूरा इवं सपेद होता है धान एवं गंद्ना की खेती के लिए बहुत इंपोर्टिंट होता है ठीके कहां पर मिलेगा तो सहरसा चंपारन पूरियां मुझ्थपर भू मधयिपूरा दर्भंगा में मिलेगा घादर या नभीन जालोड ठीक कहां पर मिलेगा है prose oc. चुना एवं छार कि कमी होतिय इम तरह क्षान पर मिलेगा मुझ्थपर्पु मझ geek sirshah inigane में द्रवंगा रोताथ में गया पटना रोतास में गया पटना गेहूं अरहर और बाजरा के लिए जाती है ताल वाले मिट्ट दो बात करेंगे तो धूसरा रंका होताई पंपना मुंगेर बाद को जो वाग्जाने जाती है तो इसमें मोटा अनाची खेती आपको देखने को मिलती है, तो अब आता है पर इच्छा होगी होगी कोशन के हमनों बात करते हैं कि answer किसी ने खोल याय क्या answer खोले answer खोले कि नहीं खोले बताएं नहीं खोल लेता हूँ answer खोल के रखें मिला ये इसके answer अगिक है खोले बताएं पहला answer कि और प्रदेश होगी पार्ट परदेश ने पार्ट परदेश होगी एक दख़ाएं तो पहला का एंसर क्या हो जाएगा पाल प्रगे सो प्राइट क्या हो जाएगा तो प्रेंगभे सुर्भारा क्या अब ज़ाज़गा सुस्डबर को डेकने का लुव सर्वादिक वर्षा नुदा photon इस 직접 होता है तुसम गाल्य होता हैं गंगा के दसनी बाद की प्रमुक मिट्टी की बात करेंगे तो कौसे मिट्टी रेस बात करेंगे है तरहे में मिलेगा संद्टारपास मिलता है त्ट गंगा के केमुरपथार से लेकर पुरु मेराज महली की पहारियों तक 8-15 km तक शंकिन शट में जो मिट्टी पाए जाती उसको कौन सा मिट्टी बोलते है तो उसको बोलते हैं मांसोंनी है ठीक है उष्णाइब रहें ने भारत का मांशून ही था यूए होगा बिहार का भी जलवाए माशून ले सकता कों महांकित प्रारंड होता है ठीक है भी जून के मद शुलाइ जुलाइ के आरम में किदर गया रहे है जून के मद्ध में 2015 के तारीक के आज पस आता है ठीक है निस्टेक आज़ चलेंगे आगे चलेंगे कौन सी होती है पूरण का सी मिठी काई जए जाती है कैंसर बागा दाध की घिंदे की बार इंगों kami बिहार में लेटराइट मिट्टी कि भाग में पाई जाते हैं तो चोटा नाकूर पठा आए उटरी भाग में तो बिहार में 5-7 km चौरी मिट्टी का तराइच चट विस्टी से ध्यान को रखेंगे बिहार में पुरानी जलोड मिट्टी का विस्टा आपको कहां पे मिलेगा पुरानी जलोड मिट्टी रोतास देया पतना मुगर बागलफूर बिहार में गंगा नदी के दक्षिन में एक लंबी संकिन पत्ली पत्ली बिस्थारी से क्या होगा इसका अध्यान में क्या होगा इसका तो ध्यान रखेंगा पतना मुखामा बाड बरहिया ठीक है यह इसका लिए ठीक है अब आते बताना है आपको बिहार में भाबर के मैद पुराना वाला मिट्टी है ठीक है बिहार में जलोड मिट्टी का परमुक फसल कौन सा जलोड में कौन सा परमुक फसल होता है द्धान ग्योण गमुना अरहर बाजा काप मिट्टी की पढ़्धा भिहार को गाउगा अरहर बाजव काप मिट्टी की पढ़ांता भिहार का अच्छारी मिट्टी से ठीक है लटना कब अक्टूवर मंंथ में फीज़ेर में से खलई दंटा देख रही दंटा ढ़ार बंगाल की ठरी पास परेगा हिन्द मां संपरेगा कमाल स्विद्ध कालीन बरसक पी निया है । बंगाल वाला मिलल टो लूर का rust नवल टाना रािंस ुर्ल सीनुंन है with अध्या अध्या गवब्राइख परला प्रभाव हता है बीदें फर्श हम आसा 17 मशन ऑप्र मांसें का प्रभाव हने का प्रियों बिहार की गर्मी की दिनों में शूर्य किस्तिति क्या होते है? उत्रायन होता है यह क्या होता है। करो किसे नाम से जानता है जान गंगा के दसनी भाग करे ऎर्फ के दाल मिट्टी से नीरिविड उचे भूभा को निमि लु one किस नाम से जानते हैं ऊप्र जाती के यहीं कि अपरलें निंडिकित निंडिकित में इनुपित में निंडिकित के निन जीरों में से किस जीलि में पिदक मांड मathanते स refers to कि this here ठीका यह पूछा हुगा है बेहां शुफा बेचा निल्ड है किस रिया तो बीप्च जब वाएंट ना ना भी जादा बाइस जान होते है नहीं जड़ता है य। मेरा पार जो एंसर्ड उसमें सुप्रुलियाग में चिक करने का तो पुछा हुआ है तो मुझे नहीं नहीं पाला पाश्मी चंपारन लिया है वो अपदा रिस्पॉंस में बांड़ना स्थापिट करने वाला देश का पहला राजी कौन सा है तो कौन होगा बिहार में किस क्रिसी जल्वाई चेटर में बिहार में किस क्रिसी जल्वाई चेटर में सर्वादिक जल्या आता है तो परहे तरह हैं किस में आता है उत्तर पुर्वी चेटर में सर्वादिक बरसा होगा ना तिवार्था के नुसार जल्वाई का किस रिनी में रखा गया बिहार की जल्वाई को तिवार्था का उपोस्न कटी बंदी है उपोस्न कटी बंदी है मांसं कागमन बिहार के किस जिल्व सबसे पहले होता है ठीक है सबसे पहले है बाल सुन्दे मिट्व की प्रकेटी कैसी होते बाल सुन्द एमिट्रो निगपर के मूद के अधिक बरसा होने के खादर मिच्टी में किस फ़सल की करिसी होती है ठीक है तो कार सी यूट्धा हृती है कपास की करती हुथ्यूटे यू थिक है फिस फयूटे करिबंखिक ह पुर्वी में सद्कितन का यहां से बहुत सरा को जामिया पर देखने को बिलता है ठीक है